सोयबीन की कीमत जहां रिकॉर्ड कीमतों की और बढ़ रही है वही रूस यूकरेन में शुरू ही जंग और विश बजार में बढ़ती मांग के कारण रेट में तेजी से बढ़ोतरी हो रही है पिछले हफ़ते सोमवार को कीमतों में गिरावट देखी गई थी जिसके चलते किसान चिनती थे हाला कि इस हफ़ते लातूर क्रिशी उपज मंडी समीती में सोयबीन के रेट 7200 रुपे पर है हाला कि लागातर दो दिनों तक बजार समीतियों के बीच लेंदेन बंद रहा इसलिए अब किसान सोच रही है कि दो दिन में तस्वीर कैसी बजार की होगी वही क्रिशी विशेशग्यों का कहना है कि मौजूदा बढ़ते आवक का बजार दर पर कोई असर नहीं पड़ेगा ऐसा इसलिए है क्योंकि मांग से कीमत लगातार बढ़ रही है इसके अलावा युद की स्थिती ने रूस से तेल आयात को प्रभावित किया है इसलिए गरेलू बजार में सोयबीन की मांग बढ़ रही है लातूर जिलो में सोयबीन का प्रसंस करण कर तेल उत्पादन करने वाली बड़ी संख्या में कमपनिया है ये कमपनिया एक महिने के लिए परियाप्त सोयबीन का बंडारन करती है और रोज़ाना खरीदी की जाती है इसके लिए सही तरीके से खरीदी केंद्री भी बनाए गए है बजार में मौझूदा आवक का असर रेट पर पड़ेगा इसलिए आवक की परभा किये बिना सोयबीन की कीमते समान रहने की संभावना है जो सोयबीन 6,300 थी वो अब बढ़कर 7,200 हो गई है इसलिए किसानों को उमीद है कि रेट में और भी बढ़ोतरी हो सकती है मंडी समीत यह पिछले दो दिनों से बंद थी इसलिए दूसरे दिन सोयबीन की बड़ी आवक हुई बले ही आवक बड़ी हो लेकिन यह दर को प्रवावित नहीं करेगी पहले किसानों के लिए दर 5,000 रुपे पर मध्यम थी लेकिन इस साल उत्पादन में गिरावट और बढ़ती मांग के कारण अंतराश्टे यूद के कारण कीमतों में व्रिदी हो रही है सोयबीन का भाव 7,200 रुपे अच्छा है और किसानों को बिक्री पर फैसला लेने में कोई आपत्ती नहीं होनी चाहिए लेकिन अंत में फैसला किसानों का ही होता है सोयबीन की दरे बढ़ेंगी लेकिन यह कब तक चलेगी यह कहना संभव नहीं है इस साल किसानों ने बंडारन का सहारा लिया था क्योंकि उत्पादन कम हो रहा था और रेट नहीं बढ़ रहे थे एक गाउन ने दर्वाजे पर ये कहते वे साइन बोड लगा दिया था कि अगर कीमत 10,000 रुपे होगी तो ही सोयबीन वेचेंगे सीजन की शुरुवात में किया गया फैसला अंतिम दोर में फैयदा होता दिख रहा है वेपारियों ने बविश्यमारी की है कि दो दिन पहले समान दर 7,200 है और अब बजार में 7,500 रुपे तक रेट जा सकता है इसलिए उम्मीद की जा रही है कि सोवेबीन के भाब किसानों को आगे और अच्छे मिलते दिखाई दे सकते है ब्यूर्ट पोट, मार्केट टाइम्स, टीवी